तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ Speed booster proxy app को किस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं, किस तरह से आप इस एप्लीकेशन को अंदर फ्री के अंदर इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं और किस तरह से आप आपके गेम का पिंक हाई कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और आपको बताते हैं। तो सबसे पहले आप इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड डाउनलोड करने के बाद सिंपली ओपन के ऊपर क्लिक कर लीजिए। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर से आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो इस एप्लीकेशन की आप यहाँ पर से प्राइवेट पॉलिसी पढ़ लीजिए, देन एग्री वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर से आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर से आपको ऊपर में यहाँ पर से सर्वर वाला ऑप्शन दिया गया है, जिसके थ्रू आप यहाँ पर से फ्री सर्वर से यहाँ पर से ले सकते हैं। यहाँ पर से आप नीचे नीचे स्क्रॉल करके जितने भी फ्री सर्वर्स है उन्हें आप यहाँ पर से सिंपली से एक्सेस कर सकते हैं। जो भी सर्वर आपको अच्छा लग रहा है सिंपली उस सर्वर को यहाँ पर से चूज़ कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं सिंपली ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिए। देन यहाँ पर से आपका vpn कनेक्ट हो जाएगा। अगर आपको डिस्कनेक्ट करना है तो इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आप डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पर से हमारा vpn यहाँ पर से कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर से ड्यूरेशन दिखा रहा है, डाउनलोडिंग स्पीड दिखा रहा है, यहाँ पर से डाटा अपलोडिंग स्पीड यहाँ पर से आपको देखने के लिए मिल रही है। देख सकते हैं यहाँ पर से आप आपकी लोकेशन देख सकते हैं। यहाँ पर से इस एप्लीकेशन ने यहाँ पर से हमारा आईपी एड्रेस चेंज कर दिया है और यहाँ पर से हम अभी चाइना के अंदर यहाँ पर से कनेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पर से आप आपकी लैंड आईडी वगैरह यहाँ पर से देख सकते हैं। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर से आपको ऊपर थ्री डॉट वाला ऑप्शन दिया गया है, जिसके थ्रू आप यहाँ पर से आपका अकाउंट यहाँ पर से बना सकते हैं। अगर आपको फ्री फायर या फिर पबजी जैसे गेम का पिंग हाई करना है तो सिंपली सिलेक्ट प्रॉक्सी ऐप के ऊपर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर से आप सिंपली उस पर्टिकुलर ऐप को यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकता है। सिंपली यहाँ पर से प्रॉक्सी ऑल ऐप के ऊपर यहाँ पर सिलेक्ट है तो आप इसे डिसलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर से आप फ्री फायर को या फिर पबजी को यहाँ पर से सिंपली सिलेक्ट करके उसका पिंक यहाँ पर से हाई कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर से आप इसी तरह से इस एप्लीकेशन के अंदर इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसे सपोर्ट देना चाहें तो सपोर्ट ले सकते हैं। अगर आप इस एप्लीकेशन को आपको फ्रेंड को सेंड करना चाहे तो फ्रेंड को सेंड कर सकता है। देन अगर आप इस एप्लीकेशन के बारे में जानना चाहे तो जान सकते हैं, प्राइवेट पॉलिसी पढ़ना चाहे तो प्राइवेट पॉलिसी पढ़ सकता है। तो दोस्तों आप इसी तरह से इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में।